हेलो फ्रेंड्स आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल रोनिट HSSC में तो आज किसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके जो भी रिजल्ट आए हैं उसमें आपको अपसेंट दिखाया गया है उसका क्या कुछ सोलूशन है लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं आपके जो भी रिजल्ट नहीं आये हैं पिर चाहिए वो सेकंड सेम का हो, फोर्थ सेम का हो या फिर बियड फस्ट इयर का हो UG, सेकंड एन फोर्थ सेम और बियड फस्ट इयर BA, BSC, BKOM second semester के अभी तक कोई भी result नहीं आया है हलांकि BA fourth semester का result जारी हो गया है लेकिन बचे हुए BA की result और BSC, BKOM की result अभी तक नहीं आये है वो result आपके कब तका जाएंगे मेन आपकी बात होने वाली है कि आपके BA first year की result कब तकाएंगे तो आपके 31 December से पहले पहले सभी result जारी हो जाएंगे ये जो यूनिविश्ट के तरब से है जो ग्यापनशो पथा रवी मसीद जी ने उन्होंने बताया कि 31 December से पहले पहले आपके सभी result जारी हो जाएंगे तो आप 31 तरिक्त कवेट कीजिए उसके बाद आपके जो result जारी नहीं होते है तो फिर देखाज़ाएगा कि जो इन्सो है वो ग्यापन सोपती है आईजियो में या फिर और कुछ solution होता है अब बात कर लें आपके जो result आए हैं उसमें आपको absent दिखाया गया है हलंकि आपने exam दिया था उसके बावजूद भी आपको absent दिखाया गया है इसका क्या कुछ solution है अगर इसकी मैं बात करूँ तो आपके जो भी result आए हैं 4th semester BA के उसमें लगभग students के जो हैं बहुत कम ऐसे student हैं जिनके absent दिखाया गया है सबी student ऐसे नहीं है कि जिनके absent दिखाया गया है paper देने के बावजूद वो या तो किसी एक building के student है या फिर किनी एक या दो room के student है तो उसका क्या कुछ solution है तो आपको बता दू कि ये absent दिखाया गया है students कौन से student है ये कौन से student है ये absent दिखाने वाली student है आपके जिनकी copy अभी तक IGU में submit नहीं हुई है कोपी कब कैसे submit नहीं हुई सबसे पहले आपके जो exam होते हैं उसके बाद आपके exam की copy युनिवस्टी में जाती है और फिर check होने के लिए teachers के पास जाती है युनिवस्टी से teachers के पास गई आप teacher हो copy check करेगा और फिर युनिवस्टी में जमा करवाएगा तो जिन-जिन students का result नहीं आया है उनकी copy check होने के बाद युनिवस्टी में अभी तक जमा नहीं हुई है उनको 2-3 दिन का वेट और करना पड़ेगा जैसे ही वो teacher आपकी copy उनिवस्टी में जमा करवा देगा उसके बाद आपका result है update हो जाएगा जल्दी-जल्दी में उनिवस्टी ने result अपलोड किया है बे फोर्ट सेम का क्योंकि उनिवस्टी पे दबाव था, students का दबाव था कि आभी तक result क्यों नहीं जारी हुए तो इस reason से आपके जल्दी-जल्दी में result जारी हुए है कुछ एक teachers ने अपनी कोई submit नहीं करवाई है जो आपकी copy थी उन्होंने check करने के लिए उनके पास IG ने बेजी थी जैसे ही वो अपनी copy submit करवा देते हैं आपका result अप्टेट हो जाएगा और आपके नंबर show हो जाएगे जहां पर आपको AB दिखाया गया है अब जिनके AW दिखाया गया है उनको अपनी result की copy लेकि उन्होंस्टी में जाना होगा और आपका कोई भी question है आप नीचे comment कर दीजिए IG से related फिराल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद है आपको वीडियो अच्छे लगिए होगी Thanks for watching, have a good day, wait for next video